तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आप लोगों के लिए जो उत्तराखण्ड परीक्षावाणी की अगली क्लास है वो प्रमुख व्यक्तित्व वाली क्लास हम लोग देखेंगे और इसमें से मान के चलिए हमेशा किसी न किसी एग्जाम में आपका कोई ना कोई क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। आने वाले मंडे से हम लोग आगे की प्लानिंग करेंगे और उस प्लानिंग के तहत हम लोग हिंदी की दो क्लासेज, जीएस डेप्थ में पढ़ेंगे तीन क्लासेज और एनटी जो लोअर पीसीएस है उसका भी आपको परसों सैटरडे को कोई ना कोई वीडियो मिल जाएगी, कैसे मेंस को डील करना है, क्या क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, उसको मैं पूरा समझा दूंगा, कौन सी बुक वगैरह है, तो आप लोग उसके लिए भी तैयार रहिए, ठीक है। तो हम लोग ज़्यादा टाइम न लेते हुए मैं शुरुआत करता हूँ। उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्तित्व वाला चैप्टर निकाल लीजिए परीक्षावाणी में, चैप्टर नंबर ट्वेंटी है, ठीक है, क्योंकि ये परीक्षावाणी का मतलब परीक्षावाणी है। अब ये बेसिक बुक है, आप लोग इस सीरीज को देख लेना, फिर नेक्स्ट वीक से सिर्फ एक क्लास आपकी उत्तराखण्ड परीक्षावाणी पे आएगी, यानी उत्तराखंड की आएगी। बाकी प्लेलिस्ट में आप लोग जो नए बच्चे हैं, जिला सीरीज शुरू कीजिए, उत्तराखंड हिस्ट्री शुरू कीजिए, उत्तराखंड individual topic series शुरू कीजिए, तीनों फोल्डर को कंप्लीट कीजिए, आपकी उत्तराखंड में अच्छी खासी कमांड बन जाएगी, ठीक है। देखिए पहला जो है आपकी बुक में दिया है कालू मेहरा जी का नाम, ठीक है। इन्हें प्रथम स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा है, यानी प्रथम स्वतंत्रता सेनानी इनको माना जाता है उत्तराखंड के। तो क्वेश्चन अगर पेपर में कभी पूछता है कि उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कौन थे, वो थे कालू मेहरा जी, ठीक है। पहला क्वेश्चन यहाँ से ये पूछता है। दूसरा ये पूछता है कभी कभी इनका संबंध कहाँ से था, ये बिसुड़ गांव से है, लोहाघाट, ठीक है, लोहाघाट चंपावत में बिसुड़ गांव से, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। तीसरी चीज आपको ये देखनी है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान इन्होंने एक गुप्त संगठन बनाया जिसका नाम था क्रांतिवीर। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि किसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान एक अपने आप में क्या बनाया था, गुप्त संगठन जिसका नाम था क्रांतिवीर। ये क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना ही रखना है, ठीक है। और एक चीज आपको ये पता होना चाहिए, जब अठारह सौ सत्तावन का रेवोल्यूशन यानी क्रांति हुई थी, उस समय कुमाऊं का जो कमिश्नर था वो कौन था, हेनरी रैमजे था, ठीक है। हेनरी रैमजे नीचे लिखा होगा, कुमाऊं कमिश्नर कौन थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान, हेनरी रैमजे, अठारह सौ सत्तावन क्रांति के दौरान, ठीक है। हेनरी रैमजे क्या थे, कुमाऊं के कमिश्नर थे। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, बहुत बार पेपरों में ये आ भी चुका है। दूसरा देख लीजिए, अब इनकी मृत्यु कब हुई थी, इनका जन्म कब हुआ था। वैसे क्वेश्चन ukpsc तो नहीं पूछेगा, लेकिन uksssc का कोई भरोसा नहीं कि क्या पूछ दे। अठारह सौ इकतीस में इनका जन्म हुआ था, जबकि नाइनटीन हंड्रेड ये इन्होंने गलत दिया है, ठीक है। हेनरी रैमजे, इनकी मृत्यु उन्नीस सौ छह में हुई थी, इस टाइप का दिया है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ये सही डेटा हो सकता है, क्या पता होगा भी, लेकिन कोशिश करना जन्म पढ़ने की, क्योंकि मृत्यु वगैरह का क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक। तो कालू मेहरा का जो जन्म हुआ था कहाँ, बिसुड़ गांव लोहाघाट। क्रांतिवीर नामक गुप्त संगठन किसने बनाया था, हेनरी रैमजे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कुमाऊं के प्रथम कमिश्नर हुआ करते थे। इससे इतना ही देखना है। दूसरा बी डी पांडे, बद्रीदत्त पांडे जी, ठीक। बद्रीदत्त पांडे जी का एक बार पूछा गया था जन्म कब हुआ था, पंद्रह फरवरी अठारह सौ बयासी को कनखल में इनका जन्म हुआ था। ये क्वेश्चन आ चुका है पहले। अब हालांकि इतना ट्रेंड चेंज हो चुका है, जन्म वगैरह बहुत हार्डली क्वेश्चन जन्म वगैरह से क्वेश्चन पूछेगा आपसे, बहुत मुश्किल से क्वेश्चन पूछेगा, फिर भी जो जो इंपॉर्टेंट मैं बता देता हूँ, एक इनका रखना आप, एक इनका ध्यान रखना, ठीक है। और ये हुआ था इनका जन्म कनखल हरिद्वार में, यानी कभी क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि मैच करने को, मैच करने को मतलब इनका संबंध किस जगह से था, जैसे कालू मेहरा जी, बद्रीदत्त पांडे जी, हरगोविंद पंत जी, यहाँ लिख देगा बिसुड़ गांव, कनखल, ये जन्म से संबंधित, ठीक। तो थोड़ा क्वेश्चन ऐसे आप लोगों को डील करना है। कनखल अपने आप में कहाँ पड़ता है, हरिद्वार में पड़ता है, ये पॉइंट आप लोग ध्यान में रखोगे। दूसरा, इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट इनके बारे में फैक्ट है, उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में, उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में एक जो अखबार था अल्मोड़ा अखबार, उसको जो अल्मोड़ा अखबार था उसके संपादक बने। तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बद्रीदत्त पांडे जी उन्नीस सौ तेरह में अल्मोड़ा अखबार के क्या बने थे, संपादक बने थे। क्वेश्चन आता है बद्रीदत्त पांडे जी कब अल्मोड़ा अखबार के संपादक बने थे, ये क्वेश्चन देखना। और जो अल्मोड़ा अखबार था वो बेसिकली कब संपादित हुआ था, अठारह सौ इकहत्तर में इसका क्या हुआ था, संपादन हुआ था, ध्यान रखना है सत्तर इकहत्तर के टाइम पे अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार निकला था, जबकि उन्नीस सौ तेरह में अल्मोड़ा अखबार के संपादक जो बने थे बी डी पांडे जी थे, ठीक है। फिर क्या हुआ था, अल्मोड़ा अखबार को बंद कर दिया गया था ब्रिटिश सरकार के द्वारा। तो बद्रीदत्त पांडे जी द्वारा उन्नीस सौ अठारह में एक नया पत्र साप्ताहिक निकाला गया जिसका नाम था शक्ति समाचार पत्र। तो ये क्वेश्चन आता है कि शक्ति समाचार पत्र जो साप्ताहिक था वो किसके द्वारा पब्लिश किया गया था और कब पब्लिश किया था, उन्नीस सौ अठारह में बद्रीदत्त पांडे जी के द्वारा इसको पब्लिश किया गया था और इसके जो संपादक थे बद्रीदत्त पांडे, शक्ति उन्नीस सौ अठारह में। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आप लोग याद रखना, ठीक है। अब देखिए इसके बाद ही साप्ताहिक था, ठीक है। इनको क्या कहा जाता था, कुर्मांचल केसरी नाम से जाना गया, ठीक है। कौन, किनका नाम कुर्मांचल केसरी था, कुर्मांचल केसरी, कुर्मांचल केसरी के नाम से कौन जाने गए, बद्रीदत्त पांडे जाने गए। और जो कुली बेगार, कुली उतार और कुली बरदाई जो आंदोलन था, यानी कुली आंदोलन से जो मुख्यतः संबंधित थे वो अपने आप में कौन थे, बद्रीदत्त पांडे जी थे, ठीक है। तो इनके बारे में क्वेश्चन याद रखना, कुली आंदोलन से मुख्य रूप से संबंधित थे, ठीक, कुली आंदोलन से मुख्य रूप से संबंधित थे। और ये कुली आंदोलन कब समाप्त हुआ था, उन कुली आंदोलन कब हुआ था, उन्नीस सौ इक्कीस में। कहाँ हुआ था, ये बागेश्वर में सरयू नदी के किनारे जब इन्होंने कुली से संबंधित फाइलें फेंक दी थी, ठीक है। सरयू नदी, ये कुली वगैरह मैंने आपको पढ़ाया था। बागेश्वर में सरयू नदी में जब इन्होंने क्या कर दिए थे, कुली रजिस्टर फेंक दिए गए थे। ब्रिटिश की एक कुप्रथा उत्तराखंड में चली आ रही थी, उसके तहत वो क्या करते थे, जैसे कोई ब्रिटिश अधिकारी आता था उसका सामान वगैरह ढोना है कोई पैसा नहीं मिलेगा, उसके लिए अनाज वगैरह व्यवस्था करनी है कोई पैसा नहीं मिलेगा। एक प्रकार की कुली व्यवस्था थी जो कि कुप्रथा थी, उसके खिलाफ इन्होंने आवाज उठाई थी। तो कुली आंदोलन के प्रमुख क्या थे, मतलब जो सूत्रधार थे जिन्होंने ये आंदोलन चलवाया था। और उन्नीस सौ इक्कीस में कुली आंदोलन सरयू नदी के किनारे जब फाइलें फेंक दी थी बागेश्वर में, उसके बाद धीरे धीरे वो समाप्त हुआ, ठीक है। बद्रीदत्त पांडे जी के बारे में इन्होंने एक बहुत फेमस पुस्तक लिखी कुमाऊं का इतिहास, संभवतः उन्नीस सौ सैंतीस में लिखी वो कुमाऊं का इतिहास नामक पुस्तक किसकी है, क्वेश्चन अगर आपसे पूछता है तुरंत बता देना बच्चों, बद्रीदत्त पांडे की है। उन्नीस सौ सैंतीस के समय, शायद सैंतीस है, चेक कर लेना है, ठीक है। बी डी पांडे, बद्रीदत्त पांडे जी द्वारा ये क्या निकाली गई थी, पुस्तक निकाली गई थी कुमाऊं का इतिहास, इसको ध्यान में रखना।
इसके अलावा इन्होंने दो स्वर्ण पदक जीते वगैरह, ये कुछ नहीं पढ़ना है। उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के समय देश की सुरक्षा कोष में दिए, कुछ भी नहीं पढ़ना आपको, ठीक। इसके बाद देखिए पंद्रह सौ पैंसठ में इसका इनका निधन हो गया। ये क्वेश्चन भी आपसे कब निधन हुआ क्या हुआ नहीं पूछना है। हाँ, इतना ध्यान रखना ये लोकसभा के मेंबर बने थे, यानी कभी क्वेश्चन ये क्वेश्चन इस तरीके से डील कर सकता है आपका एग्जामिनर, इनमें से कौन कभी भी लोकसभा स्पीकर नहीं बना या इनमें से कौन लोकसभा के मतलब स्पीकर नहीं, लोकसभा के सदस्य, ठीक है, इनमें से कौन लोकसभा सदस्य बने या इसमें से कौन लोकसभा सदस्य नहीं बना। तो जो बद्रीदत्त पांडे थे वो लोकसभा मेंबर भी रहे थे, ठीक है। लोकसभा मतलब जो निम्न सदन है पार्लियामेंट का, वहां सदस्य जिसको अभी आप लोग सांसद बोलते हैं, ठीक है, लोकसभा सदस्य भी रहे थे। इसको ध्यान में रखना, कब रहे थे क्या रहे थे इतना नहीं देखना है, बस इतना ध्यान रखना कि लोकसभा के मेंबर भी रहे थे। कौन? बद्रीदत्त पांडे जी, ठीक है। अब देखिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला है प्रमुख व्यक्तित्व में हरगोविंद पंत। हरगोविंद पंत जो थे इनको बहुत ज्यादा अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहा जाता है, यानी जो अल्मोड़ा था वहां जो कांग्रेस थी वहां के मेन थे, सूत्रधार थे। यानी अगर कभी क्वेश्चन पूछता है कि अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ किसको कहा जाता था तो वो हरगोविंद पंत जी थे, ठीक है। हरगोविंद पंत, हरगोविंद पंत जी को अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ कहा जाता था। नीचे उसने एक लाइन पे लिखा है, आप लोग उसको चेक कर लीजिए। दूसरा, इनका जन्म अठारह सौ पिचासी में चितई अल्मोड़ा में ही हुआ था। चितई मंदिर आप लोगों को पता होगा, गोलू देवता का प्रसिद्ध मंदिर है, जिसको कुमाऊं में या उत्तराखंड में न्याय के देवता नाम से जाना जाता है। वो कौन सा मंदिर है? चितई मंदिर, ठीक है। चितई का नाम सुना होगा आपने। चितई गोलू मंदिर कहाँ है अगर कभी पूछता है, वैसे बता रहा हूँ, ठीक है। ये कहाँ है? अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में है, अल्मोड़ा जिले में, अल्मोड़ा से दस बारह किलोमीटर आगे जाके पड़ेगा आपका। और चितई गोलू को उत्तराखंड में न्याय का देवता भी कहा जाता है, ठीक है। न्याय देवता किनको कहा जाता है? चितई देवता को कहा जाता है। दूसरा, हरगोविंद पंत जी का भी जन्म इसी जगह हुआ था। कब हुआ था, क्या हुआ था, इतना देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इनके बारे में एक प्रसिद्ध फैक्ट है, जो कुमाऊं में कुलीन ब्राह्मणों द्वारा हल न चलाने की प्रथा थी, उसका इन्होंने क्या किया था, स्वयं हल चलाकर तोड़ा था। क्या पता कभी क्वेश्चन पूछ दे कि इनमें से किस व्यक्ति ने कुमाऊं में हल चलाने की प्रथा जो थी वो शुरू की थी, यानी कहीं ना कहीं उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो कुलीन ब्राह्मणों द्वारा हल नहीं चलाया जाता था उस प्रथा के अगेंस्ट जाके खुद ही इन्होंने हल चलाया था। क्या पता, देख लेना, हाईलाइट कर लेना, कुलीन ब्राह्मणों द्वारा हल न चलाने की प्रथा को किस व्यक्ति के द्वारा तोड़ा गया था। उन्नीस सौ अट्ठाईस में हरगोविंद पंत जी के द्वारा तोड़ा गया था। इस फैक्ट को आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। इसके पहले, इसके बाद जो है जब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, क्विट इंडिया मूवमेंट, तो ये जीएस का क्वेश्चन है। क्विट इंडिया मूवमेंट यानी भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस, अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में, ठीक है। पूरे देश में शुरू हो गया था अंग्रेजों के अगेंस्ट। तो उस दौरान नजरबंद होने वाला पहला व्यक्ति, अल्मोड़ा से नजरबंद होने वाला पहला व्यक्ति जो था, यानी वो कौन था? हरगोविंद पंत था। इस क्वेश्चन को याद रखना, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान यानी क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान अल्मोड़ा से नजरबंद यानी जेल जाने वाले प्रथम व्यक्ति जो थे वो कौन थे? हरगोविंद पंत जी थे। इस क्वेश्चन को आप लोग, इस फैक्ट को हमेशा अपने दिमाग पे रखना, ठीक है। अब देखिए उन्नीस सौ में वो यूपी असेंबली, छियालीस में प्रांतीय असेंबली था, उन्नीस सौ सत्तावन में लोकसभा के लिए, यानी कहीं ना कहीं इनका भी नाम याद रखना आपको, ये भी लोकसभा के सदस्य रहे थे, ठीक है, यानी इनका भी लोकसभा के चुनाव में क्या हुआ था, चयन हुआ था, यानी ये वहां पे पहुंच गए थे। तो दोनों फैक्ट आपको ये ध्यान रखना है कि बद्रीदत्त पांडे जी हों या फिर हरगोविंद पंत जी हों, दोनों ही क्या पहुंचे, लोकसभा के मेंबर भी रहे थे। इन दोनों ही फैक्टों को आपको क्या रखना है, अपने दिमाग पे बैठा के रखना है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम की दृष्टि से रहेंगे। अब इसके बाद जो, क्योंकि ये चैप्टर हमेशा से इंपॉर्टेंट रहा है, हरगोविंद पंत के बाद जो अगला नाम आता है वो आता है बैरिस्टर मुकंदीलाल का, ठीक है। बैरिस्टर मुकंदीलाल बेसिकली कहाँ से संबंधित है, चमोली से, ठीक है। इनका क्वेश्चन ऐसे ध्यान रखना, ये बैरिस्टर मुकंदीलाल जी जो थे वो चमोली डिस्ट्रिक्ट से संबंधित थे और चमोली में भी कहाँ, पाटली गांव। मैंने आपसे क्या कहा है, कभी जब पेपर हार्ड लेवल का बनाना होता है, कभी कभी पेपर एग्जामिनर का दिमाग क्या होता है, कहीं दूसरी जगह गया होता है, तो वो क्या करता है कि जैसे क्वेश्चन दे देगा, यहाँ दे देगा बी डी पांडे, यहाँ दे देगा हरगोविंद पंत, यहाँ पर दे देगा बैरिस्टर मुकंदीलाल, ठीक है, और यहाँ दे देगा कालू मेहरा, यहाँ पे दे देगा आपका बिसुड़ गांव, ये इस टाइप से कभी कभी जो क्वेश्चन अगर मतलब हार्ड लेवल के बनते हैं, यहाँ पर दे देगा कनखल, ठीक है, और यहाँ पर दे देगा आपका कहाँ, पाटली गांव, और ये ये क्या है, यहाँ पे कुछ और दे देगा। तो इस प्रकार से मैच करने को आपसे पूछेगा। तो कभी कभी ऐसे क्वेश्चन रेयरली ऐसे पूछे जाते हैं, फिर भी देख लेना है, ठीक है। 1913 से अब जन्म वगैरह नहीं पढ़ना है। 1913 से 1919 के बीच इंग्लैंड में कानून की पढ़ाई के दौरान इनका तिलक से परिचय हुआ और राजनीतिक सक्रियता में वृद्धि भी, ठीक है। अपने ज्ञान के लिए पढ़ लेना कि हाँ ऐसा ऐसा हुआ था, पेपर की दृष्टि से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। परिणाम अब जैसे कल एक कॉमेंट लिख रहा था, सर आप इन चीज़ों को डिटेल से पढ़ाइए क्योंकि आप ही ऐसा कर सकते हैं जो इनको डिटेल से। देखिए मैं सिर्फ परीक्षावाणी डिटेल से पढ़ाने की बारी आएगी मैं पढ़ा दूंगा, अभी परीक्षावाणी एक बार कंप्लीट कर देते हैं क्योंकि इसमें हर टाइप के बच्चे हैं, फॉरेस्ट गार्ड की तैयारी कर रहे हूँ, क्या बताओ कितना डिटेल से पढ़ोगे। तो अभी जो है परीक्षा वाणी अगर से क्वेश्चन आता है तो परीक्षा वाणी ही पढ़ते हैं, बाकी जब आएगा समय मैं आपको करा दूंगा। और अगर आपको अंदर थोड़ी सी इंटेलिजेंस होगी, थोड़ा सा आप लोग बौद्धिक रूप से सक्रिय व्यक्ति होगे या सक्रिय छात्र होगे, तो आप इंटरनेट वगैरह या अदर सोर्सेज से इनके बारे में पढ़ सकते हैं, वहां से आपको कई फैक्ट देखने को मिलते हैं और उन फैक्ट से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब देखो 1919 में इन्हें गिरफ्तार करके नैनी इलाहाबाद जेल भेज दिया गया था, ठीक है। क्या पता देख लेना बैरिस्टर मुकंदी लाल जी को 1919 में कब जेल कहाँ भेजा गया था जेल में, नैनी। नैनी कहाँ पड़ता है आप लोग सभी जानते हैं, इलाहाबाद में, जहां से भारतीय मानक समय का आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट याद होगा, वो नैनी इलाहाबाद में ही है, ठीक है। 1926 से वे स्वराज दल के टिकट पर गढ़वाल से चुनाव जीते। उन्नीस सौ बासठ से सड़सठ तक उन्होंने लैंसडाउन विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया। इसके बाद उन्होंने सक्रिय राजनीति से संन्यास लिया, ठीक है। इतना नहीं देखना है, स्वराज दल से टिकट लड़े थे, ये थोड़ा सा ध्यान रखना कि जो बैरिस्टर मुकंदी लाल है, जब वो स्वराज दल मतलब किस दल से इनका संबंध था, स्वराज दल, क्योंकि यहीं से इन्होंने क्या लड़ा था, चुनाव लड़ा हुआ था। और इसके बाद जो है आपका कब विधानसभा सदस्य रहे वो कुछ भी नहीं देखना है।
राजनीति को त्यागने के बाद अपने जीवन गढ़वाली साहित्य और कला के पुनरुत्थान में लगा दिया। यानी कहीं ना कहीं बैरिस्टर मुकंदी लाल जो थे, आपने सुना भी होगा, मौलाराम के चित्रों को दुनिया के सामने रखने में इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा था। और इन्होंने अपना जीवन जो है, जब राजनीति सक्रियता से हट गए थे तो इन्होंने क्या किया था, गढ़वाली साहित्य व कला का क्या किया था, पुनरुत्थान में लगा था अपना अधिकांश जीवन, ठीक। तो वहीं इन्होंने गढ़वाली चित्रकला शैली के प्रसिद्ध चित्रकार मौलाराम के चित्रों को खोजकर उन्हें कला जगत में प्रसिद्धि दिलाई। तो ये क्वेश्चन आता है, मौलाराम कौन थे? एक तो जनरली मौलाराम गढ़वाली चित्रकार, आप सभी जानते हैं कौन है, गढ़वाली चित्रकार। और इनके जो चित्र थे इनको दुनिया के सामने लाने का जो श्रेय जाता है वो जाता है बैरिस्टर मुकंदीलाल। ये क्वेश्चन आता है कि मौलाराम को बैरिस्टर मुकंदीलाल, मौलाराम के चित्रों को दुनिया के सामने कौन लाया था, बैरिस्टर मुकंदीलाल, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है आपका। वर्ष 1969 में प्रकाशित उनकी पुस्तक गढ़वाल पेंटिंग्स मोस्ट इंपोर्टेंट है। गढ़वाल पेंटिंग पुस्तक किसकी है, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, ठीक है। गढ़वाल पेंटिंग्स ये पुस्तक जो है बैरिस्टर मुकंदी लाल की है और ये कब प्रकाशित हुई थी, 1969 में इसका क्या हुआ था, प्रकाशन हुआ था। गढ़वाल पेंटिंग्स किसकी है, बैरिस्टर मुकंदी लाल की, 1969 में इसका क्या हुआ था, प्रकाशन हुआ था। ये आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन आता है आपका खुशीराम आर्य जी के बारे में आता है। खुशीराम आर्य जी का जन्म 1866 के दौलिया हल्दूचौड़ नैनीताल में हुआ था, नहीं देखना है जन्म वगैरह। वे आर्य समाजी विचारधारा के व्यक्ति थे। उन्होंने दलितों में व्याप्त कुप्रथाओं जैसे बाल विवाह, मदिरापान, छुआछूत आदि की समाप्ति के लिए संपूर्ण कुमाऊं क्षेत्र में जागरूकता फैलाई, ठीक है। दलितों के पुनरुत्थान के लिए, दलितों को सामाजिक हक दिलाने के लिए जो आंदोलन चलाया था खुशीराम आर्य जी ने यहाँ पे बहुत सक्रिय उसमें भूमिका निभाई थी, ठीक है। शिल्पकार सुधारणी सभा का गठन कर शिल्प विद्यालयों का संचालन किया। दलितों को शिल्पकार नाम प्रदान करने में उन्होंने अग्रणी भूमिका निभाई। तो खुशीराम आर्य जी के बारे में आपको ये पता है कि दलित पुनरुत्थान के क्या थे, एक प्रकार के नायक थे। दलितों की सामाजिक स्थिति में सुधार करने के लिए अग्रणी इन्होंने भूमिका निभाई। इसी के साथ साथ शिल्पकार सुधारणी सभा का गठन किया, ठीक है। अब कब किया, क्या किया, अभी यहाँ पर नहीं दिया, मैंने कराया आपको, अभी आप लोग परीक्षा की दृष्टि से इतना ही देखिए। दलितों को शिल्पकार नाम दिलाने में भी इन्होंने क्या की थी, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक। इसके बाद अगला देखिए, सन उन्नीस सौ छियालीस में कांग्रेस के टिकट पर विधानसभा के लिए चुने गए, सड़सठ तक विधानसभा के सदस्य रहे, इकहत्तर में उनका निधन हो गया, ठीक है। खुशीराम आर्य जी के बारे में आपको ये पढ़ना है, दलित पुनरुत्थान के नायक थे, शिल्पकार सुधारणी सभा के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, दलितों को शिल्पकार शब्द देने में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा था, इतना देखना है। अगला आता है बलदेव सिंह आर्य। जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ था, इनका इतना ज्यादा नहीं देखना है। स्वाधीनता संग्राम सेनानी, लोकप्रिय जनप्रतिनिधि, राजनेता, समाजसेवी, हरिजनोत्थान को समर्पित था, गांधीवादी विचारधारक थे। यानी कहीं ना कहीं क्या थे, कैसे थे, इन चीजों को आपने देख लेना है। ये एग्जाम की दृष्टि से अब आपको पता चल जाएगा कि किसी व्यक्ति के बारे में पढ़ ले तो वो कौन थे, क्या थे, इतना तो पता होना ही चाहिए, ठीक है। सर्वाधिक लंबी अवधि तक विधायक और मंत्रिपरिषद को सुशोभित करने वाले उत्तराखंड के पहले विधायक थे। ये क्वेश्चन आपको देखना है कि सबसे लंबे समय तक, जो सबसे लंबे समय तक अपने आप में विधायक का पद इन्होंने धारण किया या मंत्रिपरिषद को, मंत्री पद को सुशोभित करने वाले बलदेव सिंह आर्य जी थे। एक क्वेश्चन ये देख लेना है, ठीक है। 1950 अब कब कब बने थे, क्या बने थे, इतना नहीं आता आपकी एग्जाम में। कई वर्षों तक अखिल भारतीय हरिजन सेवक संघ के उपाध्यक्ष रहे, 1955 में उनका निधन हो गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखना कि अखिल भारतीय हरिजन सेवक संघ के एक उपाध्यक्ष के पद पर लंबे समय तक कौन व्यक्ति रहे थे, यहाँ से बलदेव सिंह आर्य जी रहे थे। इसके बाद अगला आता है पंडित गोविंद बल्लभ पंत। इनके बारे में तो लगभग सभी लोगों को पता ही होगा, भारत रत्न से सम्मानित उन्नीस सौ सत्तावन पंडित गोविंद बल्लभ जी के बारे में क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता ही आता है, ठीक है। तो देखिए पंडित गोविंद बल्लभ जी के बारे में क्या क्या फैक्ट यहाँ से एग्जाम की दृष्टि से हो सकते हैं। दस सितंबर अठारह सौ सत्तावन को ग्राम खूंट जनपद अल्मोड़ा में इनका हुआ था। तो ये क्वेश्चन आपको देखना, अठारह सौ सत्तावन में इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से अठारह सौ सत्तासी, सॉरी, ठीक है, ये ज्यादा अठारह सौ सत्तासी में इनका खूंट गांव अल्मोड़ा में इनका जन्म हुआ था। थोड़ा सा ये देख लेना है, ठीक है, यूपी के वो भी रहे थे। तो ग्राम खूंट जनपद अल्मोड़ा में हुआ था। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इन्हें हिमालय पुत्र कहा था। ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा जाता है कि हिमालय पुत्र के नाम से किसको जाना गया था, हिमालय पुत्र ये जाना गया था पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी को जाना गया था। और ये किसने कहा था इनको हिमालय पुत्र, जवाहरलाल नेहरू जी ने इनको क्या कहा था, हिमालय पुत्र नाम से संबोधित किया था। तो ये देखना आप लोग एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। गोविंद बल्लभ महाराष्ट्र का, उनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर उनके सहपाठियों ने गोविंद बल्लभ महाराष्ट्र कहा करते, ये कुछ नहीं देखना है। उन्नीस सौ छियालीस में उन्हें उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बनने का गौरव प्राप्त हुआ और इस पद पर दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहे, ठीक है। यूपी के पहले सीएम थे, ये क्वेश्चन भी आता है आपका, यूपी के पहले सीएम कौन थे, गोविंद बल्लभ पंत थे। 1946 में इनको यूपी का क्या बनाया गया था, सीएम बनाया गया था। थोड़ा सा ये वाला पॉइंट आप लोग ध्यान में रखना, ठीक है। उन्होंने काशीपुर में वकालत शुरू की, हिंदी के प्रचार उन्नीस सौ चौदह में काशी नागरी प्रचारणी सभा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने की थी अपने आप में काशीपुर में, ये पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी ने की थी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन देखना, काशी नगरी प्रचारणी सभा, ये पेपर में आता है आपका, काशी नगरी प्रचारणी सभा की स्थापना किसने की, प्रचारणी सभा, प्रचारिणी सभा की स्थापना किसने की थी, गोविंद बल्लभ पंत जी ने की थी, गोविंद बल्लभ पंत जी ने, ठीक है। 1914 में इसकी स्थापना की थी। ये क्वेश्चन आपको क्या करना होगा, ध्यान में रखना होगा, ठीक है। काशीपुर में प्रेम सभा की भी उन्होंने एक शाखा के रूप में, काशीपुर में प्रेम सभा की शाखा के रूप में प्रेम सभा की स्थापना की थी, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन क्या है, काशीपुर नगरी प्रचारणी सभा की एक शाखा थी, यानी उसका नाम था प्रेम सभा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये इसका नहीं है, जो इसकी एक शाखा थी यानी इसकी एक ब्रांच थी प्रेम सभा। इस प्रेम सभा की स्थापना 1914 में किसने की थी, गोविंद बल्लभ पंत ने। पेपर में आपका आता है कि प्रेम सभा की स्थापना किसने की थी, गोविंद बल्लभ पंत ने। और ये कहां पर की गई थी, काशीपुर में। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। प्रेम सभा की स्थापना किसने की, गोविंद बल्लभ पंत जी ने की थी। कहां पर की थी, काशीपुर में की थी। और ये गोविंद बल्लभ पंत जी ने किसकी एक शाखा के रूप में की थी, काशी नगरी प्रचारणी सभा, इसकी एक शाखा थी, इसके रूप में इसकी स्थापना की थी। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम की दृष्टि से इंपोर्टेंट रहता है, ठीक है। उन्नीस में कुमाऊं परिषद के गठन के अहम भूमिका। अब ये क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है कि कुमाऊं परिषद का गठन कब हुआ था, कुमाऊं परिषद का गठन कब किया गया था, 1916 में, यानी कुमाऊं परिषद कब बना था, 1916 में बना था। एक क्वेश्चन आपको ये ध्यान में रखना है। इसके अलावा 1923 में स्वराज पार्टी के टिकट से नैनीताल जिले के संयुक्त प्रांत की विधान परिषद के सदस्य निर्वाचित हुए थे, ये छोड़ दीजिए। 1927 में उन्हें संयुक्त प्रांत की कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष चुना गया था। 1928 को लखनऊ साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन में नेहरू के प्राणों की रक्षा करते समय गंभीर रूप से शारीरिक चोटें उनको आई थी। यानी कहीं ना कहीं कुमाऊं परिषद के गठन के बाद स्वराज पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ना या 27 में संयुक्त प्रांत की कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष चुना जाना और साइमन कमीशन के विरोध में नेहरू जी पे जब चोट आई थी उनके प्राणों की ने रक्षा की थी, ये आप लोग सुन लेना, ठीक है। अगला देखिए आप लोग, देखिए अगला क्या है, ठीक है, वो तो खाली थ्योरी है, थ्योरेटिकल रूप में ही उसको लिखिए। 1934 में वो अखिल भारतीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष तथा केंद्रीय विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए। 1937 में इनके नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में पहली कांग्रेस मंत्रिमंडल बना था, ठीक है। अब यहां से एक क्वेश्चन ये वाला देख लेना, जो यूपी में पहला कांग्रेस मंत्रिमंडल कैबिनेट बना था, यूपी का पहला कांग्रेस मंत्रिमंडल 1937 में, इसका जो नेतृत्व कर रहे थे वो कौन कर रहे थे, पंडित गोविंद वल्लभ पंत जी, ठीक है, यानी जीबी पंत जी इसका नेतृत्व कर रहे थे। ये देखना, यूपी के प्रथम कैबिनेट का नेतृत्व उत्तराखंड के किस व्यक्ति ने किया था, गोविंद बल्लभ पंत जी ने। कब किया था, 1937 में किया था। 1934 में अखिल भारतीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष चुने गए थे। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि ऑल इंडिया जो पार्लियामेंट्री बोर्ड है उसका अध्यक्ष किसको चुना गया था, हालांकि एग्जाम में आ सकता है, ऐसा नहीं है कि यूके ट्रिपल एस ऐसे क्वेश्चन ना पूछे, लेकिन आपको क्या करना होगा, ध्यान में रखना होगा, ऑल इंडिया पार्लियामेंट्री बोर्ड यानी अखिल भारतीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में 1934 में किस व्यक्ति को चुना गया था, गोविंद बल्लभ पंत। ये क्वेश्चन इस तरीके से आपका पूछा जा सकता है कि ऑल इंडिया पार्लियामेंट्री बोर्ड, अखिल भारतीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में 1934 में किसको चुना गया था, किसी एक व्यक्ति को, गोविंद बल्लभ पंत। दूसरा 1937 में यूपी कैबिनेट का प्रथम जो गठन हुआ था उसका नेतृत्व किसने किया था, गोविंद बल्लभ पंत जी ने किया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ अगस्त, नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को इन्होंने कांग्रेस कार्यकारिणी के सदस्यों के साथ मुंबई में गिरफ्तार किया गया और 31 मार्च 1945 तक अहमदनगर के किले में नजरबंद रखा गया। तो क्वेश्चन का रूप क्या होगा यहां से देख लिए। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान पंडित गोविंद बल्लभ पंत को किस जेल में नजरबंद किया गया था, अहमदनगर जेल में किया गया था, देखना इसको, ठीक है। क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान गोविंद बल्लभ पंत को किस जेल में नजरबंद किया गया था, अहमदनगर जेल में, ठीक है, अहमदनगर के जेल में इनको नजरबंद किया गया था, एक प्रकार की गिरफ्तार इनको किया गया था। थोड़ा सा ये पॉइंट आप लोग इस प्रकार से इसको डील करना है आपको, ठीक है। इसके बाद देखें 1946 में उन्हें उत्तर प्रदेश विधानसभा के लिए निर्वाचित हुए और मुख्यमंत्री बने, ये मैंने आपको बता दिया, पहले यूपी के थे, चौवन तक रहे। 10 जनवरी 1955 को केंद्रीय कैबिनेट में गृह मंत्री के रूप में वो सम्मिलित हुए और देवा देहावसान तक इस पद पर पहुंचे, ठीक है। गृह मंत्री भी रहे, ये नॉर्मल चीज है आप के लिए, मतलब कि आपको याद ही होगा कि गृह मंत्री भी रहे। अगला देखिए, भारत रत्न की उपाधि कब दी गई थी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को इनको क्या दिया गया था, भारत रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया था। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को इनको क्या मिला था, भारत रत्न मिला था। ये पॉइंट आपको एग्जाम की दृष्टि से ध्यान रखना है कि पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी को भारत रत्न कब मिला था, उत्तराखंड के प्रथम व्यक्ति, ठीक है।
अगला आता है हर्षदेव औली जी को काली कुमाऊं का शेर नाम से इनको जाना जाता है। तो कौन सा एक व्यक्ति काली कुमाऊं के शेर नाम से प्रसिद्ध है? हर्षदेव औली। इस क्वेश्चन को इसी तरीके से समझना, ये क्वेश्चन आए हैं पेपर में कई बार कि कुमाऊं, काली कुमाऊं का शेर किसको कहा जाता था? हर्षदेव औली जी को कहा जाता था। ये पेपर में आपका आ सकता है, ठीक है। हर्षदेव औली को काली कुमाऊं का शेर कहा जाता था, ये ध्यान में रखना। इसके बाद चार मार्च अठारह सौ ग्राम गोसानी गो, खेती खान, इस टाइप का नहीं आएगा। इन्हें कई अखबारों में कार्य किया, कुली उतार, कुली बेगार, कुली बरदायत आंदोलन, सक्रिय आंदोलन दिया। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में उन्होंने कुमाऊं क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया। मोस्ट इंपोर्टेंट जो हर्षदेव औली के बारे में क्वेश्चन आता है, लाहौर कांग्रेस कमेटी का एक सम्मेलन हुआ था, मतलब लाहौर में, ठीक है, लाहौर कांग्रेस सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, उसमें कुमाऊं का प्रतिनिधित्व किया था हर्षदेव औली जी ने, एच ओ लिख दिया, ठीक है। और कब हुआ था ये, मतलब लाहौर में किसने किया था कुमाऊं का प्रतिनिधित्व, ये पेपर में आता है कुमाऊं प्रतिनिधित्व, यानी रिप्रेजेंटेशन ऑफ कुमाऊं जो था वो हर्षदेव औली जी ने किया था लाहौर कांग्रेस में उन्नीस सौ उनतीस में। और हर्षदेव औली को कुमाऊं, काली कुमाऊं का क्या कहा जाता है, शेर कहा जाता था, काली कुमाऊं का शेर कहा जाता था, ठीक है, कुमाऊं का शेर नाम से इनको क्या किया गया, जाना गया था, आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक। उन्नीस सौ तीस में जंगलात कानून के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया, पांच जून उन्नीस सौ चालीस को नैनीताल में उनका निधन हो गया, ठीक है। उन्नीस सौ तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन जंगलात कानून के विरुद्ध, यानी देखो सविनय अवज्ञा आंदोलन अलग अलग जगह अलग अलग रूप में जाना गया पूरे भारतवर्ष में, कहीं नमक बनाने के अगेंस्ट चला था, कहीं जंगलात कानून के लेके। तो उन्नीस सौ तीस में जो उत्तराखंड में सविनय अवज्ञा आंदोलन चला था नैनीताल वगैरह के इलाके में, जंगलात कानून यानी जंगल से संबंधित जो ब्रिटिश ने कानून बनाए थे उसके अगेंस्ट इन्होंने काम किया था। तो ये हर्षदेव औली ने उन्नीस सौ तीस में जंगलात कानून के विरुद्ध क्या चलाया था, यहाँ पे आंदोलन चलाया था, इतना ध्यान में रखना। और इनकी मृत्यु कब हुई थी वो छोड़ दीजिए। अगला देख लीजिए, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, गढ़केसरी नाम से उत्तराखंड में किस व्यक्ति को जाना जाता है? उत्तराखंड में कौन सा व्यक्ति गढ़केसरी नाम से जाना जाता है? अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, ये देखना, ठीक है, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी को क्या नाम से जाना जाता था? गढ़केसरी नाम से जाना गया, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए अठारह फरवरी अठारह सौ चौरानवे को पूर्णित से अनुसुईया देवी की ये छोड़ दीजिए। वह एक सफल वकील थे, कुली बेगार तथा स्वतंत्रता आंदोलन में भी काफी सक्रिय रहे। उन्नीस सौ इक्कीस में उन्हें गढ़वाल युवा सम्मेलन श्रीनगर का अध्यक्ष चुना गया, ये देख लेना, ठीक है। यानी गढ़केसरी जो अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा थे, गढ़वाल युवा सम्मेलन हुआ था एक, गढ़वाल युवा सम्मेलन, ये कब हुआ था? श्रीनगर में। गढ़वाल युवा सम्मेलन श्रीनगर कब हुआ था? नाइनटीन ट्वेंटी वन में। उसका जो अध्यक्ष चुना गया था, इसको ध्यान में रखना, कौन थे? अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी को चुना गया था, ठीक है। अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी को गढ़वाल युवा सम्मेलन, जो गढ़वाल युवा सम्मेलन श्रीनगर उन्नीस सौ इक्कीस का क्या चुना गया था अध्यक्ष। एक पॉइंट आप लोगों को ये ध्यान में रखना है, बाकी मृत्यु वगैरह छोड़ दीजिए। अगला देख लीजिए, प्रयाग दत्त पंत पिथौरागढ़ के हलपाटी चंडाक में हुआ था। इलाहाबाद में अपनी उच्च शिक्षा पूरी करने के बाद उन्नीस सौ इक्कीस में असहयोग आंदोलन में कूद पड़े और गाँव गाँव जाकर अंग्रेजी कानून, ये तो नॉर्मल ही आपको ये किताबों में जो चीजें थ्योरेटिकल लिखी हैं ये आप खुद भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ कि क्या एग्जाम, अब प्रयागदत्त पंत का जन्म पढ़ोगे, ये पढ़ोगे, लेकिन इतना आपको ये पता होना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति जैसे प्रयागदत्त पंत जी हैं वो किस जिले से संबंधित है। जिला हमेशा ध्यान रखना, वो बेसिकली किस जिले से, जितने भी आप लोग पढ़ रहे हो, चाहे आप लोग <coughs> अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा पढ़ो या आप लोग बैरिस्टर मुकंदी लाल पढ़ो या कोई अदर पढ़ो, उनका डिस्ट्रिक्ट आपको हमेशा याद होना चाहिए, उनका उनका किस जिले से संबंधित है, ठीक है। धारा वगैरह चला। उत्तराखंड की धरती पर आंदोलन की शुरुआत करने का श्रेय इन्हीं को जाता है, तो इसको ध्यान में रखना। प्रयागदत्त पंत को उत्तराखंड की धरती पर आंदोलन शुरू करने का क्या जाता है, श्रेय जाता है। एक पॉइंट इसको आप लोग याद कर लेना है, हाईलाइट कर लेना। अगला आता है बिहारी लाल चौधरी जी। कोई ऐसा नहीं कि आप लोग इसका जन्म वगैरह पढ़े, इतना जरूरी नहीं है। सारे देश में चुनाव द्वारा एक आम सीट पर निर्वाचित होने वाले प्रथम हरिजन सदस्य थे, ठीक है। यानी पूरे कंप्लीट हमारे कंट्री में चुनाव द्वारा एक आम सीट पर निर्वाचित होने वाले प्रथम क्या थे, हरिजन सदस्य थे। इतना आपका क्वेश्चन पेपर में पूछने वाला है नहीं। उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने लाहौर के ऐतिहासिक कांग्रेस अधिवेशन में भाग लिया था, ठीक है, ठीक हो गया। लाहौर कांग्रेस अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में कुमाऊं का प्रतिनिधित्व हर्षदेव ओली जी ने किया, इन्होंने भी क्या लिया था, भाग लिया था। उन्नीस सौ छत्तीस में प्रांतीय असेंबली के लिए आम क्षेत्र में निर्वाचित हुए। सैंतीस में संयुक्त प्रांत की कांग्रेस मंत्रिमंडल। इतना नहीं पढ़ना है आपको कि कब निर्वाचित हुए, कहाँ के लिए निर्वाचित हुए, कैसे निर्वाचित हुए, इतना नहीं आता है। मोहन सिंह मेहता जी अगले देखिए, अब जैसे बिहारी लाल चौधरी जी हैं, इनके बारे में इतना ध्यान रखना है कि आम चुनाव पर पूरे देश में पहले व्यक्ति थे जो चुनाव जीते, हरिजन व्यक्ति जो पहले थे चुनाव जीते, लाहौर कांग्रेस में इन्होंने क्या लिया था, भाग लिया था उन्नीस सौ उनतीस का, ठीक है। अगला देखो मोहन सिंह मेहता जी, ये कहाँ से संबंधित है इनका, मोहन सिंह मेहता बागेश्वर जिले से, ठीक है। मोहन सिंह मेहता का संबंध किस जिले से है, बागेश्वर जिले से है, एक पॉइंट ये ध्यान रखना। और इनका जो जन्म हुआ था कुछ नहीं पढ़ना आपको कब हुआ था, ठीक। उन्नीस सौ इक्कीस में कत्यूर में कुमाऊं परिषद की शाखा गठित की, इसकी प्रमुख भूमिका रही थी। यानी आपको ये क्वेश्चन ऐसे ना पूछ के डायरेक्ट ये याद रखना कि कुमाऊं परिषद की शाखा कत्यूर में कब स्थापित हुई थी, उन्नीस सौ इक्कीस में। इसको ऐसे देखना, उन्नीस सौ इक्कीस में कत्यूर में कुमाऊं, कत्यूर घाटी जो बोलते हैं बागेश्वर के इलाके, बैजनाथ के इलाके बोलते हैं, कत्यूर में क्या हुई थी, कुमाऊं परिषद की शाखा स्थापित हुई थी। इसको ऐसे याद रखना, कुमाऊं परिषद की एक शाखा, एक ब्रांच किया गया था, स्थापित किया गया था उन्नीस सौ इक्कीस में, इनका प्रयास था। तो आपको सिर्फ ये वाला पॉइंट ऐसे डील करना है, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए आप लोग क्या लिखा है, आर्य अनाथालय, ग्राम सुधार समिति, कताई बुनाई, कताई बुनाई प्रचार केंद्र, शिशु पालन समिति जैसे कई सामाजिक कार्यों की बुनियाद रखी, ठीक है। उत्तराखंड से जेल जाने वाले प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे मोहन सिंह मेहता, मोस्ट इंपोर्टेंट, ठीक है। यानी उत्तराखंड से जेल जाने वाला प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, मोस्ट इंपोर्टेंट, जेल जाने वाले प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तराखंड से जेल जाने वाले प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कौन थे, मोहन सिंह मेहता जी थे, ठीक है। बाकी निधन वगैरह छोड़ दीजिए।
अगला जो आता है इंद्र सिंह नयाल जी आते हैं, स्वाधीन संग्राम सेनानी, राजनेता के साथ साथ एक लेखक, समाज सेवी था, गांधीवादी जननायक थे। ये तो नॉर्मल आपको पढ़ने वाली चीजें हैं, पेपर के दृष्टि से उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। आपको किसी के बारे में पढ़ने व्यक्ति विशेष तो इतना आइडिया तो वैसे ही होना चाहिए आपको कि कौन थे, तो कॉमन सेंस है कि यार हमें जब हम पढ़ रहे हैं तो ये तो पढ़ें कि वो कौन है करके। 1932 में अल्मोड़ा में आयोजित कुमाऊं युवक सम्मेलन के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे, ये ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे गढ़वाल युवा सम्मेलन मैंने बताया था श्रीनगर में 1921 के अध्यक्ष अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा थे। तो इसी प्रकार से जब 1932 में अल्मोड़ा में एक क्या हुआ था, कुमाऊं युवक सम्मेलन, कुमाऊं युवक सम्मेलन, उसके जो अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे, यानी उसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे, इंद्र सिंह नयाल जी थे। I S N कर दिया मैंने, ठीक है। इंद्र सिंह नयाल जी को उनका क्या बनाया गया था, अध्यक्ष बनाया गया था। इसको ऐसे डील करना। नयाल जी की उनको मुफ्त पैरवी के लिए अपनी निस्वार्थ देश का परिचय दिया, एक प्रकार की वकालत इन्होंने की, मुफ्त पैरवी की थी। 1973 में उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में कुमाऊं का योगदान नामक पुस्तक लिखी। मोस्ट इंपोर्टेंट बुक है स्वतंत्रता संग्राम में कुमाऊं का योगदान पुस्तक कब किसकी है, स्वतंत्रता संग्राम में कुमाऊं का योगदान मोस्ट इंपोर्टेंट है, स्वतंत्रता संग्राम में कुमाऊं का योगदान, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट पुस्तक है कुमाऊं का योगदान, ये बहुत इंपोर्टेंट पुस्तक है। ये स्वतंत्रता संग्राम में कुमाऊं का योगदान किसके है, इंद्र सिंह नयाल, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। और ये 1973 में इसको पब्लिश किया गया था और ईयर भी आपको याद रखना है, दोनों चीजें याद रखनी है। इंद्र सिंह नयाल जी की 1973 में स्वतंत्रता संग्राम में कुमाऊं योगदान नामक पुस्तक लिखी थी। भवानी सिंह रावत जी इसके बाद अगले आते हैं, इनका जन्म वगैरह छोड़ दीजिए कब हुआ था, लेकिन हाँ इतना ध्यान रखना कि कहाँ से संबंधित है, दुगड्डा से संबंधित है, दुगड्डा पौड़ी गढ़वाल, नाथुपुर पंचूर गांव में हुआ था, छोड़ दीजिए। आजाद के नेतृत्व वाले हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ के उत्तराखंड से एकमात्र सदस्य थे। सुपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जो चंद्रशेखर आजाद ने हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ बनाया था, हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ यानी हिंदुस्तान सोशलिस्ट सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक और जो यूनियन बनाया था, ठीक है, संघ बनाया था, ये यूनियन जो भी कहते हो, उससे उत्तराखंड के एकमात्र सदस्य जो थे वो कौन थे, भवानी सिंह रावत, बी एस रावत जी थे, ठीक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये चंद्रशेखर आजाद के हिंदुस्तान सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक जो पार्टी यूनियन था या जो संघ था उसका एकमात्र उत्तराखंड का सदस्य B S Rawat, Bhawani Singh Rawat, most important question है, सुपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। 1930 में वे पुलिस से बचने के लिए आजाद व अन्य साथियों के अपने पैतृक गांव लाए और करीब एक सप्ताह तक रहे। यहां आसपास के जंगल में आजाद में पिस्टल ट्रेनिंग लिया। ये क्वेश्चन आता है कि भवानी सिंह रावत ने दुगड्डा में गुप्त रूप से क्या किया था, एक प्रकार का इन लोगों ने ट्रेनिंग ली थी। ये क्वेश्चन पेपर में आते हैं, ठीक है। अगला देख लीजिए, इसके बाद क्या लिखा है, आजाद की शहादत तक उन्होंने अपना फरारी जीवन आजाद के साथ व्यतीत किया। उसके बाद विदेश भागने में प्रयास करते हुए समय 1931 में बंबई पुलिस द्वारा पकड़े गए और मुकदमा चलाया गया। सरकार द्वारा दिल्ली षड्यंत्र केस की सुनवाई के लिए गठित ट्रिब्यूनल को भंग किए जाने के परिणामस्वरूप फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस में रिहा हो गए। दुगड्डा में उन्हें शहीद मेले की शुरुआत की थी। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, किसने दुगड्डा पौड़ी में शहीद मेले की शुरुआत की थी, ठीक है, सुपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। शहीद मेला दुगड्डा में मेले की शुरुआत, मेले की शुरुआत किसने की थी? भवानी सिंह रावत ने। कहाँ की थी? दुगड्डा में। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग अपने एग्जाम की दृष्टि से हमेशा क्या रखोगे, ध्यान में रखोगे, ठीक है। 6 मई 1986 को रुड़की में इनका क्या हो गया था, निधन हो गया था। इतना नहीं देखना, हाँ इतना याद रखना, हिंदुस्तान सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक यूनियन या संघ जो है उसका उत्तराखंड का एकमात्र सदस्य कौन था? भवानी सिंह रावत। किसने दुगड्डा में शहीद मेले की शुरुआत की थी? भवानी सिंह रावत। किसने दुगड्डा में एक गुप्त रूप से संगठन बनाया और ट्रेनिंग ली थी? भवानी सिंह रावत। इतना याद रखना, ठीक है। अगला आता है जगमोहन सिंह नेगी। इनका जन्म वगैरह ऐसा कुछ नहीं पढ़ना, इनके बारे में पढ़ लेना, राजनेता थे, क्या थे, कैसे थे। 1930 के देशव्यापी सत्याग्रह आंदोलन में भागीदारी। 1930 का देशव्यापी सत्याग्रह मतलब 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था, वो कंप्लीट हमारे कंट्री में था, उसके लिए लिख रहे हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए उन्हें जेल यात्रा करनी पड़ी। उत्तराखंड के जनप्रतिनिधित्व इतिहास में नेगी जी का लगातार 5 बार विधानसभा में प्रवेश का एक रिकॉर्ड है। 30 मई उन्नीस सौ उनसठ को इनका देहांत हो गया। इतना देहांत वगैरह नहीं पढ़ना है। महावीर त्यागी, महावीर त्यागी जी का जन्म देहरादून से संबंधित थे, देहरादून का कुछ कहा जाता है इनको। 11 बार जेल गए और लगभग 7.5 वर्ष तक जेल रहे। अब इनको क्या करना है आपको, इनको इसी तरीके से देहरादून का सुल्तान कहा जाता है, ठीक है, महावीर सिंह इसको, किसको, त्यागी को। इन क्वेश्चनों को ना थोड़ा सा इंटरनेट से, विकीपीडिया से आप लोग सर्च कर लेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा। अब महावीर त्यागी जी के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना कि कौन थे, क्या थे, उनके बारे में क्या कहा जाता था, इतना ही आपको देखना है। इस परीक्षावाणी की दृष्टि से महावीर त्यागी जी के बारे में इतना ही ध्यान रखना कि देहरादून को इनको सुल्तान कहा जाता था देहरादून का, ठीक। शोभन सिंह जीना मोस्ट इंपोर्टेंट है, कुमाऊं राजपूत परिषद का इन्होंने 1988 के आसपास कहीं गठन किया था, सुपर इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। कुमाऊं राजपूत परिषद का गठन किसने किया था? शोभन सिंह जीना ने। बहुत पेपर में आता है, कुमाऊं राजपूत परिषद का गठन किसने किया था? शोभन सिंह जीना ने। तो, तो साथ ही अंग्रेजों द्वारा इनको राय बहादुर की क्या दी गई थी, उपाधि दी गई थी, ये भी ध्यान रखना। कुमाऊं में भारतीय जनसंघ के संस्थापक सदस्यों में थे एक थे, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के गठन के पश्चात उन्नीस सौ सतहत्तर में बारह मंडल विधानसभा, ये कुछ नहीं पढ़ना है। शोभन सिंह जीना के बारे में ये पढ़ना कि कुमाऊं राजपूत परिषद का इन्होंने गठन किया था, कब किया था आप लोग सभी आपको पता होगा। श्रीधर किमोठी आजाद, जन्म कहाँ, किस जिले से जन्म है ये ध्यान रखना, कब हुआ था छोड़ दीजिए, ठीक है। बाकी इनके बारे में ये मतलब समाज सेवा, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी, इतना याद रखना है। परिपूर्णानंद पैन्यूली जी, ये जो टिहरी से संबंधित है, टिहरी राज्य प्रजामंडल में सम्मिलित हुए थे, मुक्त होने का टिहरी उन्नीस सौ छियालीस में टिहरी के राजद्रोह के मामले में इन्हें एक माह छह एक, एक साल छह महीने में कठोर कारावास की सजा हुई, पर जेल से फरार हो गए और रामेश्वर शर्मा के नाम से दिल्ली में क्रांतिकारी गतिविधियों से जुड़े रहे, ठीक है। क्या पता एग्जामिनर कहाँ पे से क्वेश्चन पूछ दे, हो सकता है कभी क्वेश्चन ये आ सकता है कौन यहाँ मतलब उत्तराखंड से जो अपने आप में राजद्रोह के मामले में गिरफ्तार होने के पश्चात दिल्ली में किसने अपने आप में रामेश्वर शर्मा नाम से दिल्ली में क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग लिया। अब वहां जाके बेहोश हो गई, आत्मा परमात्मा को मिलेगी। इससे बढ़िया ये है कि हम चीजों को बारीकी से पकड़ें, क्या पता एग्जामिनर क्या सोचता है आपका, ठीक है। हो सकता है क्वेश्चन ऐसे ही पूछ दे कि यहाँ से फरार होकर किसने दिल्ली में रामेश्वर शर्मा नाम से क्रांतिकारी गतिविधियों को अंजाम दिया, परिपूर्णानंद पैन्यूली जी हैं, ठीक है। उन्नीस सौ उनचास में टिहरी रियासत के भारत संगम में विलय, आप जानते हैं कि भारत में टिहरी का विलय कब हुआ था, अगस्त उन्नीस सौ उनचास में।
ऐतिहासिक दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करने वाले तीन प्रमुख प्रतिनिधित्व में ये भी एक थे, ठीक है। सतहत्तर में पूर्व नरेंद्र मानवेंद्र शाह को पराजित कर सांसद निर्वाचित हुए। वे दर्जन भर पुस्तकों का लेखन कर चुके हैं, जिनमें से देसी राज्य और जन आंदोलन, नेपाल का पुनर्जागरण और संसद और संसदीय प्रक्रिया काफी चर्चित पुस्तक है। अब चर्चित पुस्तक कह रहा है तो देख लेना, अगर चर्चित नहीं कहता तो नहीं देखना था, ठीक है। इसके बाद उत्तर प्रदेश हरिजन सेवक संघ के सचिव के तौर पर इन्होंने काम किया। उन्नीस सौ छियानवे में भारतीय दलित साहित्य अकादमी में इन्होंने प्रवेश कराया। उन्नीस सौ छियासठ में भारतीय दलित साहित्य, छियानवे में भारतीय दलित साहित्य अकादमी में इन्हें डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड देकर सम्मानित किया, ठीक है। अब देखो इतना है आज के लिए परिपूर्णानंद, क्योंकि थोड़ा सा तबीयत वगैरह ढीली होने के कारण थोड़ा बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, ज़्यादा बोलने में, इसलिए मैं आपको इतना ही करा पा रहा हूँ आज। तो आपको क्या करना है, इनके बारे में मैंने जितना आपको बताया था, यानी आप जो भी आप लोग टॉपिक देख रहे हैं, जितने भी प्रमुख व्यक्तित्व, क्योंकि पेपर में तो आता ही आता है इससे क्वेश्चन, आपका काम क्या होगा, थोड़ा सा एक बार इनके बारे में, इनके जीवन के बारे में पढ़ लेना विकिपीडिया से, तो उससे क्या फायदा होगा। आप ये नहीं कि जन्म कहाँ हुआ था, यहाँ गए थे, इतने में ये बने, इस, इस टाइप का नहीं करना है। कोई अगर आपको प्रसिद्ध अवार्ड या कोई इनकी खास विशेषता अगर आपको यहाँ देखने को मिलती है तब जाके आप उसको नोट कीजिएगा, अन्यथा मत कीजिएगा, ठीक है। हम लोग इससे आगे को आपको जो देखेंगे वो नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आप लोग इसको अच्छे से तैयार कर लेना। मैं आपको फिर मंडे से नई क्लासेस, नए सिरे से हम लोग जीप डीप वगैरह स्टडी करेंगे। आपके साथ फिर मिलता हूँ मैं अगले क्लास में। अपना ध्यान रखिए। Thank you.